Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। दोस्तों आज हम लोग जो फाउंडेशन क्लास करने वाले हैं इसमें कुछ बहुत ही बेहतरीन terminology जो engine से रिलेटेड है वो करने वाले हैं। Welcome to the session of agriculture Adda247। ये फाउंडेशन क्लास आपकी हर एक एग्जाम जिसमें भी agriculture engineering आने वाली है, जो terminology तुम्हें बहुत ज्यादा परेशान करती है आज उसका खात्मा कर ही देते हैं। और दोस्त एक और अच्छी सी बात ये कि जब आप इसको कंप्लीट कर लेना ना तो कमेंट बॉक्स में एक चीज और बताना कि तुम्हें जो समझ में आया है, इससे पहले जो नहीं आता था वो कैसा लगा है, इस बारे में कमेंट में अपनी राय जरूर दें, ठीक है। चलो welcome to the session to all of you students. Agriculture engineering की ये फाउंडेशन क्लास है जो सभी agriculture एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है। आज हम लोग टर्मिनोलॉ-, टर्मिनोलॉजीज को करने वाले हैं जो एक engine की पावर से रिलेटेड होती है। लास्ट क्वेश्चन हमारा था कि एक ह्यूमन जो है वो कितना मैक्सिमम पावर जनरेट कर सकता है, और सही आंसर क्या था? सभी बच्चों का आंसर एकदम ठीक था, 0.1 एचपी, बिल्कुल सही था। और एक एनिमल का कितना होता है बताओ ना, कितना था? 0.5 एचपी, बिल्कुल सही था। चलो दोस्त अब आगे बढ़ते हैं और आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। Agriculture engineering की बात कर रहे थे, हमने तुमको बताया था कि ट्रैक्टर कैसे ट्रांसफॉर्म होते चले आए। आज एकदम बेहतरीन तरीके के मॉडर्न जमाने के ट्रैक्टर क्या है आपके सामने दिखते हैं, जो हर एक काम को परफॉर्म कर सकते हैं। इफिशियंसी में भी बढ़ गए हैं, साथ साथ में फ्यूल कंजप्शन भी कम हो गया है, टाइप ऑफ वर्क में भी परफॉर्म करने लग गए हैं। जब हम लोग 1894 देखते हैं, जब ये ट्रैक्टर था, आज ट्रैक्टर का मॉडिफिकेशन देख रहे हो ना, बिल्कुल ह्यूमन का मॉडिफिकेशन देख रहे हो यार, ये तो ट्रैक्टर था। एस एम ए एम, ये जो हमारी समाम योजना थी, सब मिशन ऑन agriculture मैकेनाइजेशन, इसके बारे में सारी बातें बताई थी, क्यों जरूरी था, क्यों मॉडर्नाइजेशन की ओर बढ़ना जरूरी पड़ गया और कौन-कौन से पावर हमारे जनरेट होते हैं। फिर हमने टॉप 10 agriculture मशीन्स के बारे में कि ये देखो मशीन क्या-क्या गजब गजब के काम कर रहे हैं। Agriculture engineering ने अपने पांव जिस तरीके से हमारे भारत में पसारे हैं, एफिशिएंसी को ही इंक्रीज नहीं किया, उसने हमारी जो एफिशिएंसी के साथ साथ में जो प्रोडक्शन है उसको, साथ साथ में जो प्रोडक्शन के साथ में फार्मर की पर कैपिटा इनकम है उसको भी इंक्रीज कर दिया है। दोस्त ये सारे जो तुम्हें दिख रहे हैं ना नए नए जो इंप्लीमेंट, ये सब हमारी agriculture engineering की देन है। फिर हमने बताया क्यों जरूरी था, क्या क्या काम कर सकते हैं, काम करने के बाद में फिर हम फार्म पावर के सोर्सेस क्या क्या हैं इसके बारे में सारे एडवांटेज और डिसएडवांटेज लास्ट क्लास में हमने पढ़ लिए थे। अगर तुमने कंप्लीट नहीं किया है तो पहले जाओ और पहली वाली क्लास को अच्छे से देखना, फिर इसके बाद दूसरे पे आना, मजा आ जाएगा दोस्त। इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, बस कॉन्सेप्ट हैं जो तुम्हें बहुत अच्छे से समझने हैं।
आज हम लोग engine के पार्ट देखने वाले हैं। सर मिस्त्री बनाना है क्या? मिस्त्री तो नहीं बनाना है दोस्त, लेकिन एक बात याद रखो, किसी भी एग्जाम में देने जाओ तुम्हें टर्मिनोलॉजी में फांस देगा। क्या होता है सिलेंडर, क्या होता है bore, क्या होता है stroke. लेने जाते हैं तो बोलते हैं सर टू stroke engine लेना है, फोर stroke लेना है, किसकी इफिशियंसी ज्यादा है, क्या होती है इफिशियंसी, कैसे काम करता है, क्या होता है stroke bore रेशियो, क्या होता है compression ratio, क्या होता है टॉप डेड सेंटर, क्या होता है बॉटम डेड सेंटर, क्या होती है कनेक्टिंग रॉड, क्या होता है क्रैंक शाफ्ट। है ना कंफ्यूजिंग दोस्त? आज के बाद तुम कुछ भी नहीं भूलोगे, बस वीडियो को अच्छे से देखना, मजा तो आ ही जाएगा तुम्हें, ठीक है। चलो, ये सारी चीजें तुमने जो देखी थी आज तुम्हें बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं। लोग कहते हैं ना कार्बोरेटर यार ये काम क्या करेगा, देखना आज सब समझ जाओगे कार्बोरेटर काम क्या करेगा। एक टिपिकल engine की चीजें आज तुम्हें समझाने जा रहे हैं, यानी तुम्हें मिस्त्री बनाने में हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। बस ये है कि जब आप देख लें, जब आपको समझ में आ जाए तो बाद में कमेंट बॉक्स में बताना कि सर मजा तो आया। चलो क्लास को एज यूजुअल स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले एक engine को जब हम डेमो देखते हैं तो तुमने एक चीज देखी होगी, इसमें ऊपर नीचे जो जा रहा है ये पिस्टन है, बिल्कुल इसी पिस्टन के बारे में बात करेंगे। और ये जो सामने तुम्हें दिख रही ना, ये ये जो रॉड, ये कनेक्टिंग रॉड कनेक्ट क्या कर रही है बेटा, पिस्टन को कनेक्ट कर रही है क्रैंकशाफ्ट से। चलो इसके बारे में छोटी सी और बढ़िया बढ़िया सी बातें बताते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले तो bore की बात करेंगे। bore क्या होता है, कितने बोलते हैं ना कितने bore का engine था, मतलब bore ज्यादा और कम भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है दोस्त। कैसे? bore जो होता है डायमीटर होता है किसका, सिलेंडर का डायमीटर होता है। ये सिलेंडर है, जो खोखली चीज होती है उसको सिलेंडर बोलते हैं, जैसे अपने घर में एलपीजी का है, ठीक है ना। अच्छा, इसमें जो फंसा हुआ पिस्टन है, तो पिस्टन क्या होता है, बस कुछ नहीं, अंदर ये मान लो हमारा सिलेंडर का क्या है, डायमीटर है, और इसके अंदर जो ये फंसा है ये हमारा क्या हो गया, पिस्टन जो हमारा हो गया, जो अंदर क्या करेगा, ऊपर नीचे जाने का काम करेगा सिलेंडर की इनर वॉल से। तो अगर तुमसे कहे सिलेंडर की इनर वॉल का डायमीटर या फिर पिस्टन का डायमीटर, दोनों क्या हो सकता है, bore हो सकता है। ये क्वेश्चन को घुमाने का तरीका है। ये जो दिख रहा है ना, ये हमारा इसका डायमीटर क्या हो गया, bore हो गया। ये जो चल रहा है ना, इसका डायमीटर bore, या फिर सिलेंडर का अंदर का जो हमारा डायमीटर है वो भी bore हो जाएगा। सर ये क्या लगा है, ये है स्पार्क प्लग। ये स्पार्क प्लग जो आदमी मिस्त्री हो जाते हैं ना, बच्चे देखते होंगे मोटरसाइकिल में कुछ भी खराब हो गया तो देखते हैं क्या, उसी को निकाल के इसका करके फिर लगा दिए, लगाए ना, वो क्या था, वो था स्पार्क प्लग। वो काम क्या करेगा बेटा, स्पार्क, स्पार्क का मतलब होता है मतलब चिंगारी, चिंगारी देने का काम करेगा। मतलब जब हम लोग इसको देखते हो ना, ये पिस्टन, यहां पर आग लगती है, आग दहन होता है, एक कंबशन होता है, एक विस्फोट होता है, और इस विस्फोट को शुरू करने का काम कौन करेगा, इस विस्फोट को शुरू करने का काम ये चिंगारी ही करती है, जो किससे मिलती है, स्पार्क प्लग से मिलती है। सर ये किसमें होता है, डीजल में, पेट्रोल में? तो याद रखना ये किसमें होता है, पेट्रोल engine की खासियत है जिसमें ये क्या पाया जाएगा।
सर ये बगल में क्या है, ये वाल्व में बेटा, ये वाल्व क्या करेंगे, कुछ नहीं, इसने क्या किया, हल्का सा छिड़का मारा, किसका, पेट्रोल का, और इसने स्पार्क दे दिया। तुरंत क्या ये ऊपर गया ही था, इतनी कस के विस्फोट हुआ, तुरंत नीचे की तरफ फेंकेगा। बस इसी तरीके से तो हमारे क्या है, मूवमेंट होना था, यही तो मूवमेंट हमें चाहिए। और इसको बदल किसमें लिया हमने, इसको हमने बदल लिया जो ऊपर नीचे वाला यानी ऐसा मोशन था, और इसको गोल गोल मोशन, रोटरी मोशन में हमने इन क्या कर लिया, ले लिया, ठीक है ना। ये याद रखेंगे, ये चीज हम लोग याद रखेंगे। यही है हमारी क्रैंक मैकेनिज्म। क्रैंक मैकेनिज्म क्या है, हमारा जो मोशन था ऐसे ऐसे, ठीक है ना, ऊपर से नीचे जाने वाला, और ये बन कैसा गया, ये हमारा रोटरी मोशन बन गया। और रेसिप्रोकेटिंग मोशन को हम लोग, जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन है उसको रोटरी मोशन में कन्वर्ट कर लिया। यही है हमारी क्या, क्रैंक मैकेनिज्म। क्या समझ में आया? चलो और एक अच्छी सी चीज समझाते हैं। अब क्या समझाने वाले हैं सर, ये जो तुम सबसे ऊपर वाला देख रहे हो क्या भाग, सबसे ऊपर वाला कौन सा भाग दोस्त, जहाँ तक ये सबसे ऊपर जाएगा, जहाँ तक ये सबसे ऊपर जाएगा, मान लो ये पिस्टन जो था यहाँ तक सबसे ऊपर जा रहा था, उस वाले भाग को बोलेंगे टॉप डेड सेंटर। क्या बोलेंगे? टॉप डेड सेंटर बोलेंगे। और यही पिस्टन जो सबसे नीचे जहाँ तक आ रहा था इसको बोलेंगे बॉटम डेड सेंटर। ये तो शब्दों से समझ में आता है, देख लो ये जो बेटा यहाँ तक आया ना, ये टॉप डेड था, और यहाँ तक गया ये बॉटम डेड है, बिल्कुल यही समझ लो, ठीक है, समझ में आया सर। एक और चीज होती है जिसको बोलते हैं क्लियरेंस वॉल्यूम। ये क्या होता है, देखो तुमने कभी हाइट हाइट देखी है, क्लियरेंस हाइट, जैसे एक ट्रैक्टर की पूछी जाए क्लियरेंस हाइट क्या होती है, तो सबसे नीचे वाला भाग, मान लो तुम ट्रैक्टर के नीचे झुक के देखे देखे, अच्छा टायर के अलावा, टायर तो जमीन में ही होंगे, ठीक है ना, अच्छा टायर के अलावा जो तुम्हें सबसे नीचे वाला भाग लगेगा, जो चीज सबसे ज्यादा नीचे जमीन के सबसे करीब होगी, उस करीब वाली दूरी से जमीन की दूरी, मान लो ये हमारा क्या है, ये हमारा engine का एक पार्ट है, जो ये ट्रैक्टर के engine का पार्ट है जो सबसे नीचे इतनी दूरी जमीन से थी, वो सबसे कम दूरी ही हमारी क्या होती है, क्लियरेंस वॉल्यूम होती है। क्या होती है? क्लियरेंस वॉल्यूम। तो बिल्कुल इसमें भी क्लियरेंस वॉल्यूम होता है, मतलब कि जो हमारा टॉप डेड सेंटर था यहाँ तक, और इसके ऊपर जो खाली सिलेंडर बेटा जितना बचेगा, ये हमारा क्या होता है, क्लियरेंस वॉल्यूम। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियरेंस वॉल्यूम समझ में आया? टॉप डेड सेंटर के ऊपर का भाग जो खाली छूट गया उसको क्या बोलोगे, क्लियरेंस वॉल्यूम बोलेंगे। चलो अब हम लोग बात करते हैं stroke की। stroke क्या होता है sir? Stroke two stroke four stroke सुने थे। टू stroke फोर stroke तो engine के साइकिल हैं, मतलब तो तुम्हें बताएँगे कि चार इवेंट होते हैं, दो में कंप्लीट होते हैं, एक में कंप्लीट होते हैं, वो तो अलग चीज है, जब वो पढ़ाएँगे तब बताएँगे। लेकिन यहाँ stroke का मतलब होता है जो हमारा पिस्टन था, पिस्टन यानी कि जो मूव कर रहा था ऊपर से नीचे, ये जब टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर तक की दूरी जो होती है, जो दूरी कवर करता है, मतलब सबसे नीचे जहां तक आएगा और सबसे ऊपर जहां तक आएगा, इसकी दूरी को ही stroke बोलते हैं। क्या बोलते हैं? stroke बोलते हैं। टॉप डेड सेंटर यानी टीडीसी से बॉटम डेड सेंटर यानी कि बीडीसी तक पिस्टन द्वारा तय की गई दूरी क्या होती है? stroke होती है। भूलोगे क्या कभी? नहीं भूलोगे ना। और टॉप डेड सेंटर सबसे ऊपर वाला, बॉटम डेड सेंटर सबसे नीचे वाला। चलो ये चीज समझ गए, यही तो बताया यार, क्या ही है। चलो टेक्निकल टर्म है, कभी-कभी हो जाता है। जैसे अगर तुमसे इस engine की बात कर लो, इस engine में तुम्हें दिख रहा है ना, ये जो है यहां तक आया, यहां तक आया, ये जो था टॉप डेड सेंटर यहां तक गया ना, ये क्या था? बॉटम डेड सेंटर। इसका stroke कितना है? इतना ही तो है, ये stroke है इसका, दिखा ना सर। ये क्या हो रहा है? यही तो बेटा हमारा दहन हो रहा है, जिसको विस्फोट बोलते हो। इसके बारे में तो बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं engine में जब पढ़ाएंगे ना, two stroke, four stroke, diesel engine, petrol engine, internal combustion, external combustion, मजा आ जाएगा दोस्त। चलो आ जाओ, आगे आ जाओ। सर stroke bore रेशियो क्या होता है? stroke, stroke का मतलब टॉप, टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर तक चली गई दूरी। देख लो, इसमें stroke इतना था, इसमें stroke बढ़ गया, इसमें stroke और बढ़ गया। जबकि अगर बात करते हैं bore की, तो यहां bore कितना था, यहां bore बेटा क्या था, यहां इतना bore है, ठीक है, यहां bore, यहां bore थोड़ा सा कम हुआ, यहां bore, यहां bore और कम हो गया। डायमीटर था ना पिस्टन का बेटा, ये, ये कम होता जा रहा है, यानी हमारा bore जो था कम होता जा रहा है, stroke हमारा बढ़ता जा रहा है। बढ़ाया stroke bore रेशियो की बात करोगे तो तुम देख रहे हो चकरा जो मिला बेटा यहां पर छोटा मिला, यहां पर बड़ा मिला, यहां पर और बड़ा मिला, यही stroke bore रेशियो है। यहां दो था, यहां एक है, यहां पॉइंट फोर है। अगर एवरेज की बात करोगे तो एवरेज होता है 1.25 के समथिंग होता है, नॉर्मल जितनी आती है ज्यादातर जो हमारे इंजन होते हैं वो इसी ट्रैक्टर की रेंज होती है इसी में आती है। तो ये रेशियो क्या है? Length of stroke and diameter of bore, यही तो हमारा क्या था, इसी को हम लोग बोलते हैं stroke bore रेशियो। समझ गए, समझ गए ना? चलो stroke bore रेशियो समझ गए हैं तो वही जो हमने तुम्हें अभी इंग्लिश में बताया, ये कहाँ है? हिंदी में है। दोनों बातें कभी-कभी ना समझ में आया कर हिंदी पढ़ लिया करो, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, नहीं लेते हो ना, ले लिया करो बेटा, ठीक है। चलो ये होता है swept volume. ये क्या होता है swept volume का मतलब तुम्हें बताएं, तुमने क्लियरेंस वॉल्यूम पढ़ा था ना अभी, क्लियरेंस वॉल्यूम ये क्या था? Clearance volume top dead centre के ऊपर वाली खाली जगह को बोला था। अच्छा अगर हम कह दें टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर तक की दूरी को, तो तुम कहोगे क्या था? stroke था। अगर हम कह दें उसका वॉल्यूम, अगर हम सिलेंडर के अंदर झांक के देखें तो उसका जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम का मतलब उतना जो आयतन जो उसने घेर रखा था उसको हम लोग बोलते हैं क्या? Swept volume. Top dead centre से बॉटम डेड सेंटर, ये दूरी तो हमारी stroke थी, लेकिन अगर ये वॉल्यूम की बात करोगे तो ये वॉल्यूम ही होता है swept volume. क्या होता है? Swept volume.
ठीक है ना। मान लो अगर तुमसे कहें कि इसमें अगर हम कोई चीज भर दें, धुआं भर दें, ठीक है, तो ये धुआं हमारा यहां तक का तो धुआं निकाल देगा, इतना धुआं तो बेटा आखिरी बचे रहेगा। ये क्या था, ये क्लियरेंस वॉल्यूम वाला है। ये हिस्सा कौन सा है, क्लियरेंस वॉल्यूम, ये swept volume, दूरी तो stroke, डायमीटर तो bore, ठीक है ना। चलो लिखा है साफ साफ, जो बताया वही लिखा है, कुछ भी अलग नहीं है, हिंदी में पढ़ो चाहे इंग्लिश में पढ़ो। चलो compression ratio, कंप्रेशन का मतलब समझते हो, तुमसे कहें कंप्रेस हो रहे हैं, कंप्रेस करना, तुमने स्प्रिंग ली, स्प्रिंग ली, इसको कंप्रेस किया, कंप्रेस किया, किया, छोटी होती चली गई, यही कंप्रेशन था ना। तो compression ratio क्या है, बस इसे ही समझना तो बहुत आसान है। Compression ratio is the volume of the cylinder, यानी कि सिलेंडर का वॉल्यूम ले लेते हैं एट द बिगिनिंग, शुरू में, एकदम एकदम शुरू में जब हमने क्या किया, एकदम हमारा नीचे था, तब हमने वॉल्यूम ले लिया सिलेंडर का पूरा, ठीक है। और हमारा लास्ट में जब हमारा क्या compression stroke, that is the end of the compression stroke, और सबसे लास्ट में जब हमारा क्या है टॉप डेड सेंटर में आया तब, यानी जब बॉटम में था तब ज्यादा था और जब टॉप पे आया तो थोड़ा सा कम होगा ना। बस इसी के रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं, compression ratio बोलते हैं। बताओ बेटा कंप्रेशन कहाँ ज्यादा होगा, जब बॉटम पे है कि या फिर हमारा जब टॉप पे है? जब टॉप पे होगा, एकदम एकदम टॉप पे, मतलब कि अब पिस्टन कहां पर होगा, इस समय पिस्टन हमारा यहां पर होगा, पिस्टन अगर बात करो यहां पर आ जाएगा, कंप्रेस तो मैक्सिमम यहां पर आके कर देगा, एकदम से दाबते चलेगा। देखो यहां पर कंप्रेशन सबसे ज्यादा होगा, यानी सबसे नीचे वाला, जब अभी देखो ये वाला बटे ये वाला हो गया, ये क्या है, यही तो हमारा है बेटा, जिसको हम लोग compression ratio बोल रहे थे। The ratio, ratio volume at the beginning and at the last, दोनों को हम लोग क्या करेंगे, इसी को हम लोग बोल देंगे compression ratio. Compression ratio petrol engine और diesel engine का अलग-अलग होता है। पेट्रोल engine की बात करोगे तो चौदह एक से बाईस एक, और वहीं हम लोग जब कार्बोरेटर टाइप engine की, जिसको हम लोग स्पार्क इग्निशन बोलते हो, इसका कितना होता है फोर इस टू वन से एट इस टू वन, इसका होता है कम। diesel engine का, diesel engine की बात करोगे तो diesel engine में चौदह एक से बाईस एक, और जब हम लोग कार्बोरेटर टाइप की बात करोगे स्पार्क इग्निशन की, पेट्रोल engine की, इसमें चार एक से आठ एक। दोस्त तुम्हें एक चीज नहीं लगी कि इसमें कम होता है इसमें ज्यादा होता है? इसको तो बहुत अच्छे से समझाते हैं जब हम लोग engine को पढ़ते हैं, क्यों इसमें कम और क्यों इसमें ज्यादा। स्पार्क इग्निशन में तो स्पार्क दे दिया जाता है, इसलिए हमारा यहां पे तो कम होता है, लेकिन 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 जो diesel engine है ना, उसमें ऐसा नहीं होता। diesel engine में स्पार्क नहीं दिया है तो क्या करेंगे, ज्यादा बढ़ा दिया और कस के दावा, इतनी कस के दावा, इतनी कस के दावा कि एयर इतनी गर्म हो गई और उसी पे छींटा मार के क्या हो गया, डीजल का हमने आग लगा दी थी। इसीलिए compression ratio diesel engine का ज्यादा होता है, लेकिन जो स्पार्क इग्निशन engine है, जिसको हम लोग पेट्रोल engine बोलते हैं, इसमें क्या होता है, स्पार्क प्लग लगा होता है। ये बहुत अच्छे से समझाएंगे जब आगे पढ़ाएंगे ना, मजा आ जाएगा। चलो आ जाओ, पावर क्या होती है? पावर मतलब होती है शक्ति, जो तुम काम कर रहे हो यही शक्ति है। यूनिट जो होती है पावर की क्या होती है? ये होती है हमारी एसआई में वाट। कितनी हो गई? वाट हो गई। अगर हम लोग वाट की बात करते हैं जूल पर सेकेंड, तो 4.2 जूल बराबर एक कैलोरी होता है। मैट्रिक यूनिट की बात करोगे तो kilogram into metre per second हो गया। और horsepower को भी इससे क्या करते हैं हम लोग, रिप्रेजेंट करते हैं। engine लेने जाते हैं तो पूछते हैं कितने एचपी का है भाई, ट्रैक्टर लेने का कितने एचपी का है भाई। क्यों? क्योंकि एचपी जो है एक रिप्रेजेंटेटिव यूनिट है हमारी पावर की, और ये बताता है जितना ज्यादा पावर है यानी कि शक्ति ज्यादा है। बिल्कुल सही बात है, वो शक्ति ज्यादा है। भारत की बात करो तो 35 एचपी का सबसे कॉमन होता है। इसको हम लोग बोल सकते हैं rate of doing work express in the express in the horse power. जो हमने अभी हिंदी में बताया वही हमारा यहाँ उर्दू में है, ठीक है। दोनों चीजों को पढ़ लिया करो। बच्चे होते हैं उनको लगता है यार इंग्लिश में मजा नहीं आ रहा, तो हिंदी में पढ़ लो, मजा आना चाहिए, अल्टीमेट तो यही है ना। चलो पढ़ लो। Indicated horse power, sir indicated क्या होता है? देखो ऐसे समझो, बहुत सिंपल सी बात है, जो तुम्हें पहली बार मिला मतलब सबसे ज्यादा पावर जो जनरेट हुआ उसे इंडिकेटेड बोलते हो। जैसे जब तुम लेने जाते हो कोई कपड़े, कपड़े लेने जाते हो तो तुम्हें उस पर लिखा है नौ सौ निन्यानवे रुपए, फिर इसके बाद बोलता है बीस परसेंट तुम्हें डिस्काउंट दे देंगे और तुम्हारा ये पड़ेगा कितने का, फिर आपका पड़ जाएगा आठ सौ रुपए का। ऐसी बात तो है, मैथ तो आती है ना, हाँ ठीक। सो तो तुम्हें ऐसा नहीं लगा कि जो तुम्हें दिखा वो इंडिकेटेड था, वो लिखा हुआ वहां पे स्लिप लगी थी, वही तो इंडिकेटेड था, और जो उसने डिस्काउंट दिया वो क्या था, वो हमारा था छूट, और जो बाकी बचा था वो हमारा क्या था, वो हमारा था ब्रेक। चलो अभी तो बढ़िया से बताते हैं, फिर समझाने का काम करेंगे। जब आप एक engine को देखते हो, engine के यहाँ पे जो पावर जनरेट हुई इसको बोलते हैं इंडिकेटेड horsepower, यानी कि सबसे पहले यहाँ पर लेवल लगाएं अगर तो हम लिखेंगे सबसे ज्यादा पावर जनरेट हुई, जिसको बोलेंगे क्या, IHP, indicated horse power. Power generate the engine cylinder and the receive by the piston. Piston ने जो बेटा रिसीव करी है यहाँ पर, यानी कि जैसे ही क्या धमाका हुआ और पिस्टन को मिली एनर्जी, पिस्टन को मिली एनर्जी, यही था हमारा क्या, इंडिकेटेड horsepower, ठीक है। सर इसके बाद और कोई भी horsepower होते हैं, बिल्कुल एक होता है ब्रेक horsepower. ये कौन सा होता है, ये वही horsepower जो छूट देके तुमने जो अभी आठ सौ रुपए पे करके आए हो, यही था। यानी वो दो सौ रुपए कहाँ गए? अरे बताते हैं यार, देखो यहाँ जो जनरेट हुआ था वो तो इंडिकेटेड था, लेकिन आते आते जहां तक तुम काम करने के लिए लाए ना सॉफ्ट पे, वो हमारा सॉफ्ट पे जो मिलता है उसको बोलते हैं हम लोग क्या, ब्रेक horsepower. क्या बोलते हैं, ब्रेक horsepower, ठीक है ना। सर बीच में लॉस कहाँ हो गया? लॉस हो जाता है उसके फ्रिक्शनल में, कहीं ना कहीं फ्रिक्शन में, कहीं ना कोई कोई इंटरनल वर्क में जो हमारा लॉस हुआ उसको बोलते हैं फ्रिक्शनल लॉस पावर या फ्रिक्शनल horsepower, ठीक है ना। ये हमारा क्रैंक सॉफ्ट के एंड पे जब कभी पूछे तो लगा देना बीएचपी, ब्रेक horsepower, ठीक है।
सर बेल्ट horsepower क्या होता है? अरे जो बेल्ट पे मिलेगा, चक्की नहीं कभी गए हो, आटा पिसाने नहीं गए हो तो जाया करो बेटा, कब तक घर में ऐसे बैठे रहोगे हैं? देखो जब जाओगे तो तुम देखोगे ये बेल्ट देखी है लगी, हाँ देखिए सर, इस पे जब आटा आटा पिसाने जाओ तो इसी से हम वो क्या है अपनी चक्की को घुमा रहे होते हैं, देखा होगा। इस बेल्ट पे जो पावर जनरेट हुई इसे बेल्ट horsepower बोला। PTO shaft of the tractor, या बोल सकते हैं पीटीओ शाफ्ट पे भी मिलता है, सेम सेम, कोई बात नहीं। पीटीओ एचपी अगर बात करें तो पीटीओ क्या होता है? तुमने ट्रैक्टर के पीछे लगी हुई ये वाली घिर्री देखी क्या? नहीं देखी, देखा करो, देखना यहाँ पे जो घिर्री लगी थी ये हमारी पीटीओ बोलते हैं, ठीक है ना। इसको पीटीओ का फुल फॉर्म क्या होता है? पावर टेक ऑफ। क्या होता है? पावर टेक ऑफ। यहां पे जो पावर मिला इसको हम लोग पीटीओ horsepower के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं? पीटीओ horsepower. यही है जो हमारा कहां मिला था? बेल्ट पे मिला था, तो बेल्ट horsepower बोल दे या फिर हमारा पीटीओ बोल दे, कहीं ना कहीं एक ही बात होती है, ठीक है ना। अगर तुमसे पूछे पीटीओ होता कितना है, तो बेटा जो टोटल पावर है वहां की 80 और पचासी परसेंट के लगभग, जो 80 से 85 हमें यहां पर प्राप्त हो जाती है। यही हमारा लैंग्वेज सेम सेम, एक बार स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना, पढ़ लेंगे? कह रहे सर पढ़ ही लेंगे, चलो ठीक है आगे आ जाओ। आगे हमारा ड्राबार horsepower. ये ड्राबार क्या होता है? अरे बेटा तुमने ट्राली खींची है क्या कभी? अरे ट्राली ट्रैक्टर खींचती है, ट्रैक्टर खींचा तो तुमने ड्राबार नहीं लगा देखा जिसमें ट्राली को जाके ऐसे करके फांस के, फांसने के बाद ऊपर से पिन डाल के और फिर आराम से बांध के ट्रैक्टर चलाओगे तो ट्राली भी चलेगी। यानी वहां पर जो पावर मिला वही हमारा ड्राबार है। वो क्या है? ड्राबार horsepower हो गया बेटा। बस वहां पर जो पावर मिल गया उसे ड्राबार horsepower. सर पढ़ के सुनाओ, पढ़ के क्यों सुनना जब तुम चीजें ऐसे ही समझ सकते हो। लैंग्वेज तो किताबी बहुत ज्यादा कठिन होती है और बहुत ज्यादा लिख भी देते हैं। एकदम टेक्निकल टर्म के बारे में एग्जैक्ट जानो, ठीक है ना, एग्जैक्ट जानना है। चलो आगे आ जाओ। ड्राबार horsepower यही लिखा है जो हमने अभी आपको बताया। ब्रेक horsepower यहां मिला, engine पावर यही तो इंडिकेटेड था जो यहां मिल रहा था एग्जैक्ट। इसके बाद ब्रेक पावर जो बाद में मिला, इसके बाद पीटीओ पावर, पीटीओ जो हमारा पीटीओ पे मिला, और ड्राबार जो नीचे ड्राबार होता उस पे मिला। ये हमारा लगभग कितना होता है? ये हमारा 50 से 55% होता है। बाहर खींचने के लिए, बाहर तो खींचे हो ना ट्राली लगा के, क्या फिर इसके बाद ले जाते हैं आलू आलू को। एक होता है फ्रिक्शनल horsepower. ये क्या है बेटा? फ्रिक्शन होता है, horsepower मतलब होता है जो लॉस हो गया। जब कोई चीज आप क्या कर रहे हो, जैसे आप यहां पर अपने हाथ को ऐसे ऐसे रगड़ते हैं तो हाथ गर्म होता है और कहीं ना कहीं ये क्या एक दूसरे के ऊपर बल लगा रहा है, लगा रहा है। ऐसे ही जब पिस्टन ऊपर नीचे होता है तो पिस्टन भी कहीं ना कहीं उसकी सरफेस पे, वॉल पे एक प्रेशर जनरेट कर रहा है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा पावर वहां पर भी लॉस हो रहा है। उस लॉस वाले पावर को हम लोग क्या बोलते हैं? फ्रिक्शन horsepower बोलते हैं। यहां पर जब ये ऊपर नीचे होगा तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लॉस यहां पर भी होगा, होगा। अगर हम लोग बात करते हो यहां पर तो ये गिर्री चल रही है, एक दूसरे से फंस के चल रही है, थोड़ा बहुत तो लॉस हो रहा होगा ना, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत रगड़ तो कहीं ना कहीं क्या है, पावर को कहीं ना कहीं खत्म कर रही होगी। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं frictional loss power, frictional horse power. चलो ये लॉस ऑफ एन engine बोल सकते हैं इसको।
आईएचपी एक फार्मूला है कि आईएचपी इंडिकेटेड horsepower किसके बराबर होगा। फिर वही बात, टोटल पैसे जो थे हमारे, जो लिखे हुए हमने देखे थे टी शर्ट पे, वो एक हजार थे, नौ सौ निन्यानवे। तो नौ सौ निन्यानवे बराबर क्या हुआ, वही दो सौ और प्लस आठ सौ, वही था ना। कह रहे सर एक ज्यादा हो गया, अरे तुम कम कर लो यार, बस वही चीज तो देख रहे हो। आईएचपी इंडिकेटेड बराबर बीएचपी जो हमने पे किए थे और एफएचपी जो फ्रिक्शनल horsepower था उसको हम लोग जोड़ के यहाँ पर कर देते हैं। क्या मेरी बात इतनी सब तुम्हें समझ में आ गई है? आईएचपी बराबर बीएचपी प्लस एफएचपी लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। कहोगे सर आज का क्वेश्चन क्या है? आज का क्वेश्चन बहुत सरल है, कमेंट बॉक्स में फटाफट जाना है और आंसर देना है। सर आंसर क्यों? क्योंकि आंसर देने से पता चल जाता है कि आपने सारी चीजें समझ ली हैं और बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया है। Power develop by an engine and is available at the end of the crankshaft is. जल्दी से आंसर डालो। एक बात, दूसरी कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं तो तुम्हें दे ही दें। वो सूचना में सबसे पहली बात यह है कि जो बच्चे यूट्यूब पे क्लास करते हैं तो आप यूट्यूब पे बहुत अच्छा कंटेंट हमसे प्राप्त करते हैं। प्रैक्टिस करने के लिए सारी की सारी agriculture engineering, crop physiology, forestry, जो बच्चे इन सब चीजों से बहुत डरते हैं कि फिशरीज कैसे आती है, मीटीरियोलॉजी का कैसा कैसा सब्जेक्ट है, दोस्त सारी चीजें बहुत अच्छे से कराने वाले हैं प्रैक्टिस के फॉर्मेट में चार बजे मंथन में। तो ये मंथन जो है चार बजे होती है। उसके अलावा दस बजे करंट अफेयर लेते हैं, साढ़े दस बजे संकल्प होती है, ग्यारह बजे आपको सब्जेक्ट वाइज क्लासेस मिलती हैं, सब्जेक्ट बाद में इसके बाद साढ़े ग्यारह बजे नाबार्ड की, और बारह बजे अब आपको मिलने लगी है, अब आज से ही चालू हुई है, मतलब एक दो दिन हो गए हैं, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, आरपीएससी की क्लासेस करेंगे बहुत अच्छे से, और एफएसएसएआई है इनकी क्लासेस को बहुत अच्छे से अब हम लोग करने वाले हैं, झारखंड एफएसओ की क्लास। और इसके बाद में दो बजे जो रहने वाली है, दो बजे हमारी जुनून क्लास, चार बजे मंथन, छह बजे उड़ान और आठ बजे आगाज। अब तो रट ही गया होगा बेटा, ये सारी क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट। बस सिर्फ एक काम करना है आपको, कभी क्विज विज लगाने का मन करे कि सर क्विज कैसे लगाएं, कहां से चीजों को पढ़ना है, तो पढ़ने के लिए आपको कुछ मत करना है। <laughs> करे सर लाइट चली गई, लाइट नहीं गई बेटा, लाइट तो इसलिए गई थी क्योंकि हम क्या कर रहे थे, बैठ गए थे, ठीक है। देखो आईबीपीएस एसओ का बैच अगर आप लेना चाहते हो, जिसमें फाउंडेशन से सारी क्लासेस चल रही हैं, अभी अभी बैच स्टार्ट हुआ और बराबर कंटिन्यूअसली बैच चलता रहता है। इस बैच में इनरोल करना और सारी चीजें सीरीज में ले लेंगे। सीरीज में मतलब एक साथ शुरू करना फाउंडेशन से, जितना यहाँ दे रहे हैं उससे ज्यादा होगा, चीजें और अच्छे से समझेंगे, लाइव इंटरेक्ट करेंगे, डाउट सॉल्विंग क्लासेस होंगी, आपको वहां पर एस agriculture की ई बुक भी मिलेगी, टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, रेगुलर क्लासेस मिलेंगी। ये सारी चीजें आपको कहां मिलने वाली हैं, आईबीपीएस एएफओ के बैच में मिलने वाली है। हर महीने स्टार्ट होता है, बस काम एक करना है आपको, Y seven eight three A, Y seven eight three A code लगाना है और बैच में इनरोल हो जाना है। किसी भी बैच में इनरोल होना है, बस ये कोड लगाओ, अंदर आ जाओ। हम तो वहां आपके लिए ही बैठे हैं, सारी चीजें समझाएंगे, आपके भेजे में एकदम से छपवा देंगे, ठीक है। करना क्या है आपको, करना कुछ नहीं है, करना बस इतना ही है, यहां पे जाना, Y seven eight three A code लगाना, किसी भी बैच में चले आना। अभी तो डबल वैलिडिटी चल रही, 80% ऑफ भी चल रहा, मतलब 12 महीने का कोर्स 24 महीने भी रहेगा, साथ साथ में आपको 80% ऑफ भी मिलने वाला है, प्री भी मिलेगा, मेंस भी मिलेगा, टेस्ट भी मिलेंगे, एस agriculture बुक भी मिलेगी। कर लो यार, अब क्या ही सोचना है, फटाफट से। अगर एमपीआरओ की तैयारी कर रहे हो तो बैच में इनरोल हो सकते हो, नाबार्ड की तैयारी कर रहे हो तो भी बैच में Y seven eight three A code ये हर बैच में लगेगा, कहीं पर भी लगाना है। यूपी ट्रिपल एस सी AGTA की कर रहे हो तो भी लगा सकते हो, वहां पर तो हिंदी और इंग्लिश दोनों क्लासेस चलती हैं, मतलब प्योर हिंदी में आपको क्या है एकदम बाईलिंगुअल क्लासेस रहेंगी, सब चीज समझ में आ जाएगी। सारी तैयारी एक साथ करना चाहते हो आप आराम से महापैक में इनरोल कर सकते हो। महापैक यानी महान पैक, सारी चीजें इसी में मिलने वाली। पहली बात डबल वैलिडिटी, यानी कि रहेगा कब तक, 24 महीने तक। 80% ऑफ मतलब नियर अबाउट 6000 का, 6000 दो साल सारे बैचेस उसमें इनरोल। क्या चाहिए, कुछ नहीं, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं। फटाफट से इनरोल कर लेना और कोड लगाना Y seven eight three A, और ए लगा के मैक्सिमम डिस्काउंट लेके आप फटाफट से इनरोल करके क्या है पढ़ाई शुरू कर दो यार, कब तक रुकोगे। अगर आप इन सब की तैयारी कर रहे हैं कि crop physiology, forestry, agriculture engineering, meteorology, fisheries, apiculture, sericulture, lac culture, mushroom cultivation, इनको अगर सेपरेट पढ़ना चाहते हो और हमसे पढ़ना चाहते हो तो ये हमारे लिए गर्व की बात होगी। दोस्त कुछ नहीं करना है, ये भी बैच आपको नियर अबाउट 600 के समथिंग अभी अगर आप Y seven eight three A code लगाते हो, ये स्पेशल ऑफर 1 2 4 दिन के लिए आता है, जब आएगा तभी आपको इस लगभग सिक्स सिक्स हंड्रेड के समथिंग पड़ेगा। 3 महीने का बैच है, फाउंडेशन से रहेगा, इसमें एनरोल हो जाना। सुबह 10 बजे से 11 बजे इसमें क्लास चल रही है। करने के लिए बस आप ये जो मंथन के नाम से यही है, 9 तारीख से भी स्टार्ट हुआ है, अभी 2 क्लासेस 3 क्लासेस हो गई हैं और कंटिन्यूअसली ये होती रहती हैं, इस पे आप एनरोल कर सकते हो, ठीक है। ये सारे सब्जेक्ट आपको बहुत अच्छे से मिलने वाले हैं, इसमें लाइव इंटरेक्ट करते हैं विद, विद क्या, विद जो है बेटा आपके डाउट सॉल्विंग क्लासेस। आप I B P S A F O के बैच में एनरोल हो सकते हो Y seven eight three A code के साथ में, इस कोड को लगाना <laughs> बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। आज की क्लास अपनी यहीं तक, कमेंट बॉक्स में आंसर देना, बाकी अपना ख्याल रखना, बस अपनी पढ़ाई को इस तरीके से बनाते रहो, फाउंडेशन क्लासेस के साथ जुड़े हो ना तो एक चीज समझ लो, तुम्हें सारी चीजें आ रही हैं, बस इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, तो जो चीज़ आ रही हैं वो सारी चीज़ें आपकी कवर हो ही रही हैं। तो सर यहाँ पर सारी चीज़ें मिलती हैं क्या? यहाँ पर सारी चीज़ें नहीं, जितना मोस्ट ऑफ द चीज़ें हैं जो आप हमको लगता है कि यहाँ पर करा दें बच्चों का भला हो जाए, तो बिल्कुल हम ऐसा करेंगे भी। अगर आपको इसकी पीडीएफ भी चाहिए तो पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर देंगे। आप ऐप को डाउनलोड करना, लिंक लगी हुई है डिस्क्रिप्शन में, और वहाँ पर ऐप में आपको क्या है कम्युनिटी पे जाना है, और मैं यहाँ पे लिंक लगी है, लिंक से ही करना, ठीक है। तो कम्युनिटी पे जाना, कम्युनिटी पे जाके Sudhanshu Omar को फॉलो कर लेना, वहां पे हमसे बात भी कर लेना, कोई चीज़ ज़रूरत है वहां पे हमसे ले भी सकते हो। जय हिंद, राधे राधे। तब तक अपना ख्याल रखेंगे, फिर मिलते हैं अगले फाउंडेशन क्लास में, तब तक के लिए राधे राधे।